अल्मोड़ा का प्रसिद्ध चितई मंदिर को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। अब जागेश्वर मंदिर की तरह ही चितई मंदिर के ट्रस्ट बनने का जो रास्ता है वो साफ हो गया है, यानी कि अब ट्रस्ट बनना बिल्कुल तय माना जा रहा है। दरअसल इसे लेकर स्थानीय पुजारी ने हाईकोर्ट के फैसले के विरोध में सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की थी, जो खारिज हो गई है। बात है साल 2018 की। नैनीताल के रहने वाले अधिवक्ता दीपक रुआली ने हाईकोर्ट में chitai mandir को ट्रस्ट बनाए जाने को लेकर जनहित याचिका दायर की थी। तो वहीं नवंबर 2020 में ट्रस्ट बनने को लेकर एक फैसला हुआ, जिसके बाद एक सात सदस्यीय कमेटी भी बनाई गई। इस मामले को लेकर संध्या पंत समेत स्थानीय पुजारी पक्ष सुप्रीम कोर्ट गए। अधिवक्ता दीपक रुआली ने बताया कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी है, हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा है। इस फैसले के बाद मंदिर का ट्रस्ट बनना अब तय है, जहां अधिवक्ता दीपक रुआली ने कहा कि यह आस्था की जीत।